देखिए, महाराजगंज लोकसभा को लेकर एक बड़ी चर्चा हो रही है कि देश के जाने माने नेता, कांग्रेस के यूथ लीडर kanhaiya kumar Bihar के महाराजगंज लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ सकते हैं। पहले के वीडियो में मैंने kanhaiya kumar की चर्चा की थी कि kanhaiya kumar का नाम सामने आ रहा है, लेकिन यह चर्चा और तेज हो गई है कि kanhaiya kumar जो है महाराजगंज से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ सकते हैं। कामरेड से कांग्रेसी बने kanhaiya kumar पहले 2019 के लोकसभा चुनाव में बेगूसराय से चुनाव लड़े थे, लेकिन महागठबंधन के सीट बंटवारे में यह सीट सीपीआई के खाते में चली गई है और सीपीआई ने बेगूसराय से अवधेश राय को उम्मीदवार बनाया है। तो ऐसे में महाराजगंज kanhaiya kumar के लिए एक बढ़िया विकल्प दिख रहा है और kanhaiya kumar की जो टीम है वो महाराजगंज में लगातार सर्वे कर रही है, लोगों से जानना चाह रही है कि kanhaiya kumar को यहां पर पसंद किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। kanhaiya kumar के साथ रहने वाले सुशील कुमार जो हैं यह सर्वे कर रहे हैं। उनके साथ 30 से 35 लोगों को, लोगों की जो टीम है वो महाराजगंज के अलग-अलग क्षेत्रों, विधानसभा क्षेत्रों में घूम रही है और लोगों से kanhaiya kumar को लेकर फीडबैक ले रही है। हालांकि कांग्रेस की तरफ से यह सर्वे नहीं कराया जा रहा है और कांग्रेस की तरफ से अभी ऐसी इसकी कोई पुष्टि नहीं की गई है। तो kanhaiya kumar की जो टीम है वो सर्वे कर रही है और सर्वे हो जाने के बाद वो जो रिपोर्ट है वो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को भेजा जाएगा, जिसके बाद kanhaiya kumar के नाम पर मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी जो है फैसला लेंगे। लेकिन kanhaiya kumar के लिए महाराजगंज क्या आसान है? महाराजगंज जिसे राजपूतों का गढ़ माना जाता है, अधिकांश यहां से राजपूत जाति के ही नेता सांसद बनते रहे हैं। वहीं राजद के नेता बाहुबली प्रभुनाथ सिंह के बेटे का यहां पर टिकट कटा है, तो रणधीर सिंह भी नाराज हैं। तो क्या प्रभुनाथ सिंह के परिवार को नाराज करके यहां पर महागठबंधन चुनाव जीत सकती है? वही प्रभुनाथ सिंह जो पहले जदयू के साथ थे, बाद में आरजेडी के साथ आ गए, महाराजगंज से 4 बार सांसद रह चुके हैं, पूर्व विधायक हत्याकांड के मामले में अभी उम्र कैद की सजा काट रहे हैं। उनके बेटे रणधीर सिंह चुनाव की तैयारी में लगे थे। पिछले 2019 के चुनाव में वो आरजेडी के टिकट पर लड़े थे, लेकिन करीब 2.5 लाख के वोटों से वो हार गए थे। तो इस बार महाराजगंज सीट को कांग्रेस के खाते में दे दिया गया है और कांग्रेस की तरफ से कौन आएगा इसको लेकर लगातार चर्चा हो रही है, कई नाम सामने आ रहे हैं, लेकिन इसमें सबसे चौंका देने वाला जो नाम है वो नाम है kanhaiya kumar का। kanhaiya kumar जिस तरह से बोलते हैं, जिस तरह से उनका युवाओं पर एक प्रभाव है, तो अगर kanhaiya kumar Maharajganj में चुनाव लड़ते हैं तो लड़ाई दिलचस्प होगी, क्योंकि kanhaiya kumar को सिर्फ भूमिहार जाति का ही वोट नहीं मिलेगा, बल्कि जो बुद्धिजीवी तबका का लोग है, जो कहीं ना कहीं लेफ्टिस्ट हैं या फिर ये कहें कि जो सेकुलरिज्म की बात करते हैं, वो kanhaiya kumar को पसंद करते हैं। तो kanhaiya kumar एक बड़ा नाम जो है महाराजगंज में आ सकता है। देखिए, महाराजगंज में का इतिहास देखिएगा तो महाराजगंज तब चर्चा में आया था जब पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर बाबू यहाँ से चुनाव लड़े थे और भारी मतों से चुनाव जीते थे। चंद्रशेखर बाबू जो हैं वो बलिया से भी चुनाव लड़े थे और महाराजगंज से भी चुनाव लड़े थे। दोनों जगह पर उन्होंने जीत हासिल की। बाद में उन्होंने महाराजगंज सीट को छोड़ दिया था। तो महाराजगंज में लड़ाई कैसे होने जा रही है, जिसे राजपूतों का गढ़ माना जाता है, उस गढ़ को kanhaiya kumar क्या फतह करेंगे? BJP के तरफ से जनार्दन सिंह सिग्रीवाल को एक बार फिर उम्मीदवार बनाया गया है। सिग्रीवाल को क्या kanhaiya kumar पटकनी देंगे या फिर बेगूसराय जैसा ही हाल होगा? और कांग्रेस की तरफ से जो नाम सामने आ रहे हैं उसमें डॉक्टर अरुण कुमार का भी नाम है, जो कल तक चिराग के हेलीकॉप्टर पर उड़ रहे थे, लेकिन उन्होंने चिराग पासवान की पार्टी लोजपा रामविलास को छोड़ दिया है क्योंकि उधर से उन्हें टिकट नहीं मिला। और कहा जा रहा है कि कांग्रेस के संपर्क में डॉक्टर अरुण कुमार हैं और अरुण कुमार चाहते हैं कि महाराजगंज से उन्हें टिकट मिल जाए। इसके अलावा अखिलेश सिंह के बेटे आकाश सिंह को लेकर भी चर्चा है कि आकाश सिंह को जो है महाराजगंज से उम्मीदवार बनाया जा सकता है। इसके अलावा विजय शंकर दुबे की भी चर्चा है। तो कांग्रेस की तरफ से जितने भी नाम चल रहे हैं उसमें अधिकांशतः भूमिहार जाति के ही नेता है। इससे यह लगभग तय माना जा रहा है कि महाराजगंज में राजपूत बनाम भूमिहार की लड़ाई हो सकती है। अगर भूमिहार वोट महागठबंधन के पक्ष में जाता है तो कहीं ना कहीं राजनीति जो है काफी इंटरेस्टिंग हो सकती है। तो देखना होगा क्या भूमिहार जिसे BJP का कोर वोटर माना जाता है उसे कांग्रेस यहाँ पर तोड़ पाती है या फिर नहीं तोड़ पाती है, और kanhaiya kumar के ऊपर क्या दांव खेला जाएगा, kanhaiya kumar क्या महाराजगंज से चुनाव लड़ना चाहेंगे। तो इन तमाम बातों को लेकर देखिए kanhaiya kumar की जो टीम है वो लगातार सर्वे कर रही है। तीन से पैंतीस लोग जो है महाराजगंज में लगा दिए गए हैं, लोगों से फीडबैक लिया जा रहा है। तो इंतजार कीजिए कि आखिर कांग्रेस की तरफ से क्या फैसला लिया जाता है और किसे उम्मीदवार बनाया जाएगा। खैर, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तुरंत कर ले। इस खबर को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।